Hello class 8, welcome to our channel Rising Classes. Please subscribe this channel, press bell icon for more videos. आज हम डिस्कस करने वाले chapter 5 जिसका नाम है Coal and Petroleum का Part-1। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Part-1 को डिस्कस करना। सबसे पहले देखिए नेचुरल रिसोर्सेज क्या होते हैं स्टूडेंट्स। देखिए the resource that are obtain from the nature, जो चीज़ें हमें प्राकृतिक से मिलती हैं ना, हमारे नेचर से मिलती है, उन्हीं उसी रिसोर्सेज को हम क्या बोलते हैं, नेचुरल रिसोर्सेज बोलते हैं। ठीक है स्टूडेंट्स, लाइक एयर देखिए, वाटर, सॉइल, मिनरल्स, ये सारी की सारी चीज़ें हमें किससे मिलती है, हमारी नेचर से मिलती है, हमारे एनवायरनमेंट से मिलती हैं। तो इसे हम क्या बोलते हैं, नेचुरल रिसोर्स बोलते हैं। ठीक है, नेचुरल रिसोर्स क्या वो चीज़ें होती है, वो रिसोर्सेज, वो सब्सटेंसेस जो हमें कहाँ से मिलती है, नेचर से मिलती है। सपोज करिए आपकी जो एयर है, हवा हमारे नेचर से मिलती है। इस तरीके से हम माइनिंग करते हैं। ठीक है, माइनिंग करने के बाद जो लोहा मिलता है या फिर कोयला मिलता है, ये भी हमारे नेचर के द्वारा मिल रहा है। वाटर देखिए, वाटर रिसोर्सेज क्या है, एक नेचुरल रिसोर्सेज है। ये सारे के सारे क्या होते हैं, आपके नेचुरल रिसोर्स कहलाते हैं। सॉइल देखिए, मिट्टी, मिट्टी भी क्या है, नेचुरल रिसोर्स है, हम उसका यूज़ कर रहे हैं। इस तरीके से जो आपकी एयर है वो भी क्या है, एक नेचुरल रिसोर्स है। तो ये नेचुरल रिसोर्सेज कौन सी हैं जो हमें किससे मिलती है, हमारे नेचर से मिलती है, एनवायरनमेंट से मिलती है। ठीक है, अब देखिए इनएग्जॉस्टेबल और इनएग्जॉस्टेबल नेचुरल रिसोर्स और एग्जॉस्टेबल नेचुरल रिसोर्स क्या होते हैं। देखिए कोई भी चीज़ ऐसी होती है ना आपके घर में जो चीज़ ख़त्म होने वाली होती है, इट्स मीन्स कि जो लिमिटेड अमाउंट में हो, जिसका एक टाइम लिमिट हो कि उसके बाद से वो क्या हो जाएगी, पूरी तरीके से फिनिश हो जाएगी, वो क्या होती है आपकी इनएग्जॉस्टेबल, मतलब कि एग्जॉस्टेबल मतलब कि जो चीज़ ख़त्म हो जाए। ठीक है, फ्यूचर में जिसका क्या हो सकता है, ख़त्म हो सकता है अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करते हो, लाइक कि देखिए जो लिमिटेड में प्रेजेंट हो। और इनएग्जॉस्टेबल क्या होता है, जिसका आप मतलब ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ भी कर सकते हो तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, जो अनलिमिटेड होता है। ठीक है, इनएग्जॉस्टेबल क्या होती है, जो अनलिमिटेड होता है। देखिए the resources that are present in unlimited quality, ठीक है, unlimited quantity in a nature can not be exhaust, खत्म नहीं हो सकती बाय द ह्यूमन एक्टिविटीज़, है ना, हमारी एक्टिविटीज़ के द्वारा वो खत्म नहीं हो सकती। लाइक एयर हो गया, सनलाइट हो गया, एक्सेट्रा। ठीक है, जो सनलाइट है वो भी देखिए एक नेचुरल रिसोर्स है, है ना। अब वो क्या होता है, इनएग्जॉस्टेबल है, ये ऐसा नहीं है कि लिमिटेड प्रेजेंट है, ये खत्म हो सकता है, ठीक है, ऐसा नहीं है। तो इनएग्जॉस्टेबल क्या होती है, जो अनलिमिटेड अमाउंट में प्रेजेंट होती है, ठीक है, जो हमारी ह्यूमन एक्टिविटीज़ के द्वारा खत्म नहीं हो सकती। एग्जाम्पल के लिए आपका है एयर और सनलाइट और बाकी और चीज़ें भी होती है। ये आपकी क्या होती है स्टूडेंट्स की इनएग्जॉस्टेबल्स होती है। ठीक है स्टूडेंट, उसके बाद देखिए एग्जॉस्टेबल क्या होती है। एग्जॉस्टेबल क्या होती है, the resources that are present in a limited quantity, जो किसमें प्रेजेंट हो, लिमिटेड क्वांटिटी में, जो मतलब खत्म हो सकती है। ठीक है, उससे हम क्या बोलते हैं, exhaustible natural resources. In nature And can be exhausted by the human activities. For example के लिए देखिए हमारे काम के द्वारा जो खत्म हो सके, जैसे कि देखिए कोयला हो गया, पेट्रोलियम हो गया, मिनरल्स हो गए, फॉरेस्ट हो गया, एटसेट्रा। ये सारी की सारी चीज़ें कैसी है, अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ करो तो ये क्या हो सकती है, ख़त्म हो सकती है, ठीक है, क्योंकि ये लिमिटेड अमाउंट में हमारे सामने प्रेजेंट है, है ना। इसका और एग्जाम्पल आप देख सकते हो, सपोज ये देखिए कोयला है, नेचुरल गैसेज हैं, फॉसिल फ्यूल है, ये सब क्या सब क्या लिमिटेड अमाउंट में प्रेजेंट है। बट जो सनलाइट हो गया और कहीं ना कहीं वाटर हो गया, एयर हो गया और सनलाइट, ये सारी के सारे क्या है हमारी एग्जॉस्टेबल है, ठीक है। यानी इनएग्जॉस्टेबल कौन सी, जो अनलिमिटेड प्रेजेंट हो, जो ख़त्म नहीं होगी। एग्जॉस्टेबल कौन सी, जो ख़त्म हो सकती है, लिमिटेड अमाउंट में प्रेजेंट है, ठीक है। आपने कई सारी टीवी में एड्स भी देखी होंगी कि ऐड आया करती थी कि एक बच्चा होता है अपने पेरेंट्स के साथ कार में बैठा होता है, तो कहता है कि आप अपने कार को ऑफ कर दीजिए जब आप रेड लाइट पे होते हो, क्योंकि आप वेस्ट कर रहे हो, फ्यूचर जनरेशन के लिए कुछ बचेगा नहीं, क्योंकि कोयला, पेट्रोलियम, ये सारी की सारी क्या होती है स्टूडेंट, एग्जॉस्टेबल थिंग्स होती है, ठीक है। तो एग्जॉस्टेबल इनएग्जॉस्टेबल के बारे में आपको पता होना चाहिए बहुत अच्छे से। उसके बाद देखिए फॉसिल्स क्या होते हैं। देखिए फॉसिल्स बहुत सिंपल सी चीज़ होती है। होता ये है कि देखिए कुछ प्लांट्स होते हैं, कुछ एनिमल्स होते हैं, ठीक है, वो क्या हो जाता है, डेड कर जाते हैं, मर जाते हैं, सड़गल जाते हैं, तो वो कहीं ना कहीं हमारे जो ज़मीन है, मिट्टी है, सॉइल के जो नीचे लेयर होती है उसमें क्या हो जाता है, जाके इकट्ठा हो जाते हैं, ठीक है, दब जाते हैं, उनके ऊपर फिर मिट्टी आ जाती है, फिर एक दूसरी परत आ जाती है, तो वो कहीं ना कहीं जो उनकी बोन्स हैं वो कहीं ना कहीं फॉसिल्स का रूप ले लेती है कई सालों बाद, ठीक है। देखिए the remain of the part of a plant और animal transform over time is called a fossils, है ना। वही जो डेड पार्टिकल्स होते हैं आपके प्लांट और एनिमल के, वो काफ़ी लंबे समय बाद, लगभग सौ दो दो सौ साल के बाद क्या होता है, फॉसिल्स का फॉर्म में कन्वर्ट हो जाती है, जो भी डेड चीज़ें होती है। देखिए जैसे कि सपोज ये देखिए, ये कभी ना कभी डायनासोर जो डायनासोर है वो डेथ कर गया होगा, अब ये ज़मीन के अंदर गड़ गया जो, ठीक है, प्रेजेंट हो गया। अब उसके बाद से एक कुछ टाइम के बाद से अगर इसको आप माइनिंग करके निकालेंगे तो ये क्या होगा, फॉसिल्स के फॉर्म में होगा। ऐसे ही ह्यूमन में स्केलेटन हो गया, इस तरीके से इसका बॉर्न हो गया। तो ये चीज़ होती है आपकी फॉसिल्स फ्यूल्स होती है, ठीक है, जो डेड चीज़ है। Some exhaustible natural resources from the dead remain of living organisms known as a fossils fuel, ठीक है। कुछ एग्जॉस्टेबल नेचुरल रिसोर्सेज होती है, लाइक कोयला हो गया, पेट्रोलियम हो गया, नेचुरल रिसोर्सेज, ये किससे फॉर्म होती है, हमारे फॉसल से ही फॉर्म होती हैं। उसके देखिए कोयला is a fossil fuel that was a form by the decay of vegetations which exist million of year ago. मतलब मिलियन समझ रहे हो आप, दस मतलब कई दस लाख साल पहले, मतलब बहुत साल पहले क्या होता है, ये जो डेड पार्टिकल वगैरह रहे होंगे वो नीचे दब गए होंगे और वही क्या बन जाता है, कोयला या फिर कार्बन या फॉसिल फ्यूल बन जाता है। It is not a crystalline form of carbon, ये एक क्रिस्टलाइन फॉर्म नहीं होता कार्बन का। तो ये आपके फॉसिल फ्यूल होता है। सिंपल सी बात है, जो भी आपके प्लांट एनिमल मर जाते हैं, डेड कर जाते हैं, तो वो क्या होते हैं, उनकी हड्डियाँ बोन्स जो होती हैं वो आपके ज़मीन के अंदर, सॉइल के अंदर धस जाती है, गड़ी होती है, प्रेजेंट होती है। तो उसके बाद से लंबे समय तक क्या होता है, उस पर एक लेयर आती है, लेयर आती है, दैट्स वाई एक लंबे समय के बाद, ठीक है, ऐसा नहीं होता कि जैसे कोई दस साल का होगा, बीस साल पहले किसी की डेथ कर गया, आप अगर उसको निकालोगे तो फॉसल नहीं, एटलीस्ट कम से कम सौ साल, दो सौ साल, तीन सौ साल, ऐसे ऐसे टाइम बहुत ज़्यादा लगता है तो फॉसल फ्यूल्स बनते हैं। जैसे आज अगर मान लीजिए कोई चीज़ डेथ होती है और उसको हम ज़मीन के अंदर इंसर्ट करते हैं तो वो कई सालों बाद, आज से दो सौ साल, तीन सौ साल बाद वो क्या बन जाएगी, फॉसल्स बन जाएगी। तो ये आपके फॉसल्स होते हैं, ठीक है, ट्रांसफॉर्म हो जाते हैं और एक टाइम के बाद डेड पार्टिकल्स जो भी एनिमल्स और प्लांट के होते हैं। उसके बाद देखिए डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन क्या होता है स्टूडेंट। देखिए डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन क्या है, बेसिकली एक प्रोसेस होता है जिसके अंदर क्या होता है, हीट किया जाता है कोयले को एब्सेंस ऑफ एयर में, ठीक है, एयर की एब्सेंस है, एयर नहीं होना चाहिए वहाँ पे। देखिए एक बार अच्छे से इसको समझ लेते हैं। देखिए द प्रोसेस ऑफ हीटिंग क्या कहता है, the process of heating of a coal in the absence of air is called a का डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन। से क्या बोलते हैं, डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन। तो ये आपके डेफिनेशन याद रखना कि वो प्रोसेस जिसके अंदर हम कार्बन को हीट करते हैं एब्सेंस ऑफ एयर, उसे क्या कहते हैं, डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन। देखिए कोयल तार हो गया, जैसे black thick liquid mixed about a 200 substance, it is used to get a various material every day in life industry like a drugs, dyes, plastics, perfumes etcetera. तो ये कहीं ना कहीं इसको हीट करने के बाद इसके कुछ बाय प्रोडक्ट्स निकलते हैं, ठीक है। देखिए इसको हीट किया गया कोयले को, और कोयले को हीट करने के बाद एब्सेंस ऑफ एयर में, उसके बाद से इसमें से क्या क्या रिलीज होता है, कोलता रिलीज होता है और कोयल गैस रिलीज होता है, मतलब इसके बाय प्रोडक्ट्स निकाले जाते हैं, ठीक है। कोयले को हीट किया, हीट करने के बाद कुछ बाय प्रोडक्ट्स जो होते हैं इसके, जैसे कि कोयल गैस रिलीज होता है, कोलता रिलीज होता है, और उसका फिर हम यूज़ करते हैं। इसीलिए डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन का प्रोसेस यूज़ किया जाता है ताकि हम कोयले को हीट कर सके और उसके साथ जो दूसरे उसके बाय प्रोडक्ट निकले ना, उसका हम यूज़ कर सके। बाय प्रोडक्ट क्या होता है, देखिए मान लीजिए coal gas is a by product obtained by processing coal from coke and use in the fuel. जैसे मान लीजिए कोई चीज़ है, आप, आप वाटर को बॉईल कर रहे हो तो उसकी जो भाप होती है, ठीक है, उस भाप का भी आप कुछ यूज़ कर सकते हो, टरबाइन का यूज़, टरबाइन को मूव करने के लिए जिससे एनर्जी बना सकते हो। इस तरीके से कोयले को भी हीट करने पे उसके कुछ ना कुछ बाय प्रोडक्ट्स निकलते हैं जिसका हम यूज़ कर सकते हैं। पेट्रोलियम एंड द फ्यूल, देखिए पेट्रोलियम जो ये आपका petroleum is a fuel that obtain by the decomposition of dead animal and plant. Petrol कैसे बनता है, जो आपके प्लांट्स होते हैं और एनिमल्स होते हैं वो डेथ कर जाते हैं, उनके ऊपर डिकम्पोजिशन होती है कुछ लेयर्स की, उससे क्या बनता है आपका पेट्रोलियम बनता है। Due to geological changes under earth, geological changes मतलब कि जैसे कि मान लो सॉइल का लेवल अलग हो रहा हो, ठीक है, जो भी अंदर चेंजेस होते हैं अर्थ के अंदर, ठीक है, आपकी कोई एक जो एरिया होता है वहाँ उस एरिया डिफर करता है, उससे हम क्या बोलते हैं geological changes. It means the oil forms rocks, और इसी का जो ऑयल वगैरह होता है वो भी हमारे क्या होता है ज़मीन के अंदर से निकलता है। आपने देखा होगा ना तेल के कुएँ होते हैं, तो क्यों ज़मीन से क्यों निकलता है, क्योंकि यही डेड पार्टिकल जो होते हैं, जैसे कि कई सारी कंट्रीज़ है जैसे कि अरब होगी और यहाँ पे दुबई वगैरह होगी, वहाँ पे तेल के कुएँ होते हैं, ठीक है, जिसके अंदर ज़मीन के अंदर से कोयला पेट्रोल निकलता है या डीजल निकलता है। तो वो सारे के सारे क्या होते हैं उस एरिए में कभी ना कभी आज से कई सौ साल पहले, ठीक है, एनिमल डेथ करके होंगे और प्लांट्स, तो जिनकी वजह से ये पेट्रोल वहाँ पे बन गया अंदर ज़मीन की, ठीक है, लिक्विड इनसॉल्युबल इन वाटर। तो ये आपका होता है डिस्ट्रक्टिव डिस्टिलेशन, जिस प्रोसेस के अंदर हम कार्बन को एब्सेंस ऑफ एयर में हीट करते हैं।